आज हम कवर करेंगे क्लास नाइन्थ इंग्लिश की जो आपकी सप्लिमेंटरी बुक है मुमेंट्स उसका चैप्टर नमबर फर्स्ट है दा लोस्ट चैल्ड उसके एक क्वेश्चिन अंसर है आज की वीडियो में हम कवर करेंगे दा लोस्ट चैल्ड जिसके ओतर है मुलकराज आनद चैप्टर का एक्स्प्लेनेशन अलड़ी हम कवर कर चुके हैं तो अगर आपको इसके बाकी चैप्टर देखने हो इस सप्लिमेंटरी बुक के तो डेस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक प्रोवाइड किया है जिस लिंक प यहां गोट कर आख करेंगे बात बाइज वह आख कश्चन यह जा रहा है कि यह जो मेले में उस बच्चे ने देखी इननर बच्चे ने क्या क्या चीजें देखी और वह फिर बाद में पीछे क्यों छूट रहा था बार बार यह भी फूच्छा है हमसे तो इसका है the child sees a number of things which fascinate him on his way to the fair अब चाइड ने उस बच्चे ने काफी सारी चीजे देखी जो की उसे fascinate करी थी आकरशित कर रखी थी मेले में तो वो चीजे क्या क्या थी firstly he saw toys at a shop पहले उसने क्या देखा एक shop पे काफी सारे toys देखे then he saw a flooring mustard field उसके बाद उसने काफी सारा फूलों से बढ़ा हुआ mustard का खेत देखा in the fields the child also saw dragonflies butterflies fluttering their wings और उस खेतों में क्या देखा वहाँ पर उसने dragonflies भी उड़ रही थी butterflies भी उड़ रही थी यानगी काफी सारे पंची इतर उदर उड़ रहे थे अपने wings को फड़ फड़ाते हुए flutter करते हुए then while walking on the footpath he was amazed by the insects and worms और जब वो footpath पर चल रहे थे road के footpath तर तब वो किस चीज़ से amazed हुआ यानि कि अकर्शी तो हो गया था काफी ज़दा वहाँ पे जो ग्रूफ ही सो डौफ विच वर कॉइंग अब जब वो पेड़ों के बीच में आये लगबख जंगल के बीच में जो पेड़ थे काफी बड़े बड़े actually वो जंगल नहीं था वो रास्ता था जहां बीच में काफी ज़दा पेड़ आ गए थे तो वो जंगल की तरह ही दिख रहा था तो वहाँ पर काफी सारे पेड़ों के बीच में उसने क्या देखा काफी सारी डोव्स हैं जो अपनी कोइंग कर रही हैं अपनी आवाजे निकाल रही हैं उससे देखकर भी हो काफी ज़दा अट्रेक्ट हो गया जैसे वह विलेज के पास पहुचने वाले थे यह पास थे ही सा यूज क्राउड ओफ पीपल गॉइंग टू दा फेर और तब आपर गाम के नजदीक उसने क्या देखा काफी सारे लोग जो हैं बड़े सारे क्राउड में यानि कि बहुत ज्यादा लोगों की बीड मेले की तरफ जा रही है उससे नेक्स के दर चायड ऑलसो केम अक्रोस स्वीट मीट सेलर सेलिंग स्वीट लाइक बफी एंड गुलाब जामुन एंड लिटिल फॉर्दर ही केम अक्रोस एट फ्लार सेलर वो सेलिंग गार्लैंड ओफ गुलमोहर तो जैसे ही वह वहां पर पहुचे म देखा वहां पर एक मिठाई वाली दुकान देखी यहां कि मिठाई बेच रहा था जिसके पास काफ़ी जाए बर्फी गुलाब जमन वगरा थी और बाद में उसने क्या देखा कुछी दूरी में वहां पर एक फूल बेचने वाला था फ्लावर सेलर था जो कि अपने गार् देखा कि रैंबो कलर के यह नहीं कि डिफरेंट डिफरेंट कलर के काफी ज़्यादा कलर फूल बैलून से वहां पर और उसके बाद उसने और क्या चीज़ देखी एक स्नेक चार्मर देखा जो कि क्या है अपने स्नेक को फ्लूट बजा कर कंट्रोल कर रहा था और जैसे वह अपने पैरेंट से चूट गया था उससे जस पहले उसने क्या देखा था एक गूमने वाला जूला देखा था बड़ा सारा यानि कि जो आप बड़े सारा जूला देखते हो मेले में वह होता है राउंड बाउट स्विंग अब वो क्या चैल बार बार पीछे रह रहा था किस वज़ए से अपने पापा से पीछे रह रह था क्योंकि वो काफी जैदा चीज़ों से अट्रेक्ट हो रहा था जो कि हमने अबी उपर देखी तो इसलिए उसके मम्मी और उसके पापा जो हैं वो उसे regular time पर constantly आवाज लगाते रहे ताकि वो पीछे ना छूट जाए और ये सब क्यों हुआ क्यों कि वहाँ पर मेले में उसने जो भी चीज़े देखी उन सभी से वो काफे ज़ादा अट्रेक्ट हो रहा था at times he stops to be able to buy toys and at other times he stops to admire the beauty of the nature collecting flowers catching butterflies और तब उसने क्या किया काफी जाता मतलब वो रुक जाता था बार बार ताकि वो toys खरीज सके और उसके बाद कई बार किसलिए रुकता था वो कि जो नेचर की beauty है जो आसपास की उसे अच्छे से देख सके और इनकी flowers वगेरा collect कर सके और butterflies को पकट सके तो इन सबी चीजों से वो जिन चीजों से attract हो रहा था वहाँ वो रुक रहा था बार बार अब second question है in the fair he want many things what are they अब fair में उसको क्या काफी जादा चीज़े चाहिए थी तो वो कौन-कौन सी थी why does he move on without waiting for an answer और वो अपने में पापा का जवाब सुनने से पहले ही क्यों चल पड़ता था the child want many things in the fair अब बच्चे को fair के अंदर काफी ज़्यादा चीज़े चाहिए थी और वो क्या क्या थी toys and balloons sweets from the sweet meal seller यानि कि उसको toys भी चाहिए थे balloons भी चाहिए थे जो मिठाई बेजने वादा उससे मिठाई भी चाहिए थी गुलमोहर की माला भी चाहिए थी स्नेक चार्मर वह भी देखना चाहता था राइट इन दा राउंड बाउट और वह जूले में जो बड़ा साला गोल जूला है उसमें जूला भी लेना चाहता था दाब बॉय मुवड ओन विदाउट वेटिंग फॉर अनसर बिकॉज रिक्वेस्ट वोड भी डिनाइड एच इच स्टेप और अब वो बिना अंसर के ही अपने बिना अंसर प्रप्त के ही वहां से क्यों चल पड़ता था अपने मम्मी पापा के साथ क्योंकि उसे पता था क उसके मम्मी पापा उसे हर एक स्टेप पर डिनाइए ही करेंगे मना ही करेंगे उसकी हर एक रिक्वेस्ट को यानि कि उसे वह कोई भी चीज़ खरीद कर नहीं देने वाले हैं अब थर्ड क्वेस्टन है वें डज ही रियलाइज देट यह वोज ही है अब उसे कब रियलाइज हुआ कि वह अपना रास्ता बटक चुक है और अब उसकी जो चिंता है और जो इन सेक्योर्टी है वो कैसे बताई गई है तो वो मेले में खोया कैसे था वो राउंड बाउट जो भी बड़ा सारा जूला था उसके पास रुग गया था इस वज़े से वो वहाँ पर रुका रह गया और उसके पैरेंट्स आगे चल दिये और वहाँ से वो उनसे अलग हो गया था अब उसे कब मैसूस हुआ जब वो बड़े सारे गॉल जूले के पास पहुंचा तब उसे मैसूस हुआ कि वो रास्ता बटक चुक है अब वो रुका क्यों था वहाँ पर क्योंकि वो जूला पूरी तरह से स्विंग कर रह था अच्छी तरह से गूम रह था जिसमें काफी सारे आदमी औरत बच्चे जो है वो एंजोए कर रहे थे इसलिए उन्हें देखने के लिए वो रुक गया वहाँ पर watching them intently he turned to his parents to ask for permission to go on the round but there was no reply from them तो क्या है वो जैसे उसने वो चीज़ देखी तो वो अपने parents से पूछने लग गया मुड कर कि क्या मैं भी permission लेने लग गया था कि क्या भी मैं भी एक round लेनू इसका he turned to look for them but they were not there लेकिन जैसे वो पूछने के लिए मुड़ा था तो उसने वहाँ पर क्या देखा कि वहाँ पर तो उसके parents है ही नहीं he looked all around but there was no sign of them अब उसने वो चारो तरफ देख लिया लेकिन उसे अपने parents का कोई भी निशान ने मिला वहाँ पर a deep a full deep cry rose within his dry throat and with a sudden jerk of his body he ran from where he stood crying out in real fear mother father अब क्या हुआ उसने चारो तरफ देख लिया लेकिन वहाँ पर उसे अपने parents का कोई निशान ने मिला था इसी वज़े से क्या वो जोर जोर से ब्रोने लग गया था उसके गले से जोर जोर से चीखने की आवाज आने लगी थी यानि कि जहां पर वो roundabout के पास उसके मम पापा उससे separate हुए थे वहाँ पर वो जाकर खड़ा हो गया और जोर से चिल लाने लगा लेकिन वहाँ पर भी उसके मम पापा की कोई भी निशान नहीं थे और वो डर के मारे सिरफ दो ही चीज़े चिला रहा था mother father mother father tears rolled down from his eyes अब आंसू उसकी आंखों से गिरने लगे his flushed face was conversed with fear अब उसका जो छोटा सा चैरा है प्यारा साब वो काफी ज़्यादा गबराया ऐसा लग रहा था panic-stricken he ran from one side to another और वो गबराय हुए चैरे से इदर उदर दोड रहा था in all directions knowing not where to go और अब क्या वो बार-बार directions में हर एक direction में गुम रहा था लेकिन उसे पता ही नहीं था कि अब कहां जाऊं his yellow turban came untied and his clothes became muddy अब उसके सीर पे जो yellow सी एक पगड़ी सी बांदर की थी उसने वो क्या है वो भी untied होगी यान कि वो भी खुल गई और उसके कपड़े भी है जो मड़ी होगे यान कि काफी ज्यादा मिट्टी लगगी उन पर महले होगे वो भी अब fourth question है why does the lost child lose interest in things that he had wanted earlier अब उस lost child का उस खोई बच्चे का जो interest है वो बाकी चीजों से अचानक से क्यों होट गया यह उचा गया है जिन में उसका पहले interest था अब अचानक से वो interest क्यों होट गया था वो इंट्रस्ट जो है इसलिए हटा था क्योंकि वो अपने parents से बिच़ड चुका था the lost child loses interest in the things that he had wanted earlier because he was panic-stricken on being separated from his parents अपने parents से बिच़डने की वज़े से ही उसका जो दिमाग है वो पूरी तरह से गोम गया था यानि कि उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए और इसलिए उसे किसी भी चीज में अब इंटरस्ट नहीं आ रहा था जो चीजों में वो इंटरस्ट पहले ले रहा था अब उसे कुछ भी इंटरस्ट नहीं आ रहा था all he wanted was to be untied with them all the things that attracted him in the fear no longer appeal to be appeal to him and now the only thing that matters is finding his parents और अब क्या था उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए वो कैसे उनसे दुबारा मिलेगा यह भी नहीं पता था और जिन चीजों से वो पहले काफी ज़्यादा एट्रेक्ट हो रहा था अब वो उसके लिए बिल्कुल भी मैटर नहीं कर रही थी अब तो उसे एक ही चीज चाहिए थी कि उसके मंपापा उसे जल्दी से मिल जाएं यह लास्ट क्वेश्चन आपके इस चेप्टर का वर्ट विए थिंक हैपंस इन अब आपको क्या लगता है कि स्टोरी के एंड में क्या हुआ होगा ड़सा चाइल फाइंड फाइंस पैरेंस क्या उसको अपने मंपापा मिल गे थे बच्चे को इन अपने प्रण पैरेंस वर्ण को को चैके लिए विए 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 प्रण विए विए उसको अरे एक टाइम पर चेक कर रहे थे शुरू से जब जरनी वन्होंने घर से स्टाट के थी तब ही से चैक कर रहे थे कि बच्चा हमारे पास है साथ है या नहीं है कि बच्चा जो है उनसे भी छड़ गया उन्होंने रियलाइज किया और बच्चा फिर अपने पैरेंस को खौजने लग गया अब आखिर में क्या हुआ कि जो एक आदमी था जो उन्हें मिला था उस बच्चे को जो की काफी दयालू था और उसे समझने वाला था उसने काफी ज़्यदा ट्राई किया काफी ज़्यदा थिंग्स के बारे में पूछा जो कि उसे अच्छी लगती थी बट तब उसके लिए वो चीजे मैटर नहीं कर रही थी उसे सिरफ यही चाहिए था कि मेरे मम पापा मिल जाए तो उस आदमी ने क्या किया उसके मम पापा के बारे में पूछना शिरू कर दि यही चाहता था मैं कि वह अपने पैरेंट से जल्दी से जल्दी मिले और यह वच्छा वापिस से खुश हो जाए तो इसको सब्सक्राइब इतना ही था तो इसके जो पांच कोश्चन थे जो कि आपके पेज नंबर 6 पर थे वह पूरे हो चुके हैं तो उमीद आपको वीड आपको डूंड़ना ना पड़े बार बार तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए कॉमेंट बॉक्स में हमें अपने वैलिवल व्यूस जरूर दीजिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो थ